स्टार्ट करते हैं दोस्तों, ग्रे हैट क्या है, ग्रे हैट टेक्निक के सारे कोर्स फिर से। तो देखिए जैसे कि इस इमेज में देख सकते हो, यहाँ व्हाइट हैट एसईओ के बारे में इंडिकेशन शो कर रही है। ये ग्रे हैट है जो हमारा अभी का टारगेटेड है, ब्लैक हैट है। ब्लैक हैट स्पैमिंग है पूरी तरीके से, वो हम बिल्कुल भी फोकस नहीं करेंगे। और एक्चुअल में इससे पहले मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूँ कि हमें अगर जब ऑलरेडी ग्रे वाइट हैट था और ब्लैक हैट था तो ग्रे हैट की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो देखिए आप कितनी भी मेहनत कर लें, आप को कुछ ना कुछ निगेटिव या थोड़ा इस तरह के मेथड यूज करने होंगे जो जिससे आप जल्दी अपनी लिंक बिल्डअप कर सकें या जल्दी से कंसोल करा पाएँ अपने ब्लॉग या अपनी जो ऑफ पेज एक्टिविटी है उनको। ऑन पेज के लिए तो वेब मास्टर ही काफ़ी है, पर ऑफ पेज के लिए किस तरह से करा पाएंगे, ठीक है। ब्लैक हैट हम इसलिए इंक्लूड नहीं कर रहे क्योंकि यहाँ पे वेबसाइट की ज़रूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे आपको टी एफ एन की ज़रूरत पड़ती है। टी एफ एन मतलब टेलीफोन नंबर या फ़ोन नंबर आप लिख सकते हो उसको, ये T F N U S A का वर्ड है, ठीक है। फ़ोन नंबर की ज़रूरत है अगर आपको फ़ोन नंबर टारगेट करना है तो। फ़ोन नंबर टारगेट करने के लिए अलग मेथड है जो कि अब एल्गोरिथम जो किसी भी सर्च इंजन की इतनी अपडेट हो गई, सब अपडेटेड वर्जन आ गए। जो पुराने थे स्पैमिंग, आपने कीवर्ड भर दिए, हिडन कीवर्ड थे, हिडन टैक्स थे, वो सब बंद कर दिए। तो अब जब हमारा ब्लैक हैट बंद हो चुका लगभग, ग्रे हैट वाइट हैट से हमें इतनी जल्दी रैंक मिलती नहीं, क्लाइंट को चाहिए फास्ट रैंक, तब हमें ऐसे कुछ मेथड यूज करने पड़ते हैं जहां जिनकी हेल्प से हम जल्दी रैंक करा पाएँ और जल्दी रिजल्ट दे पाएँ, ठीक है। तो वो कौन से मेथड है, वो ग्रे हैट के मेथड है। कोडिंग से अलग है ये, वो कोडिंग एक अलग सेपरेट है जो आप जानते हो। तो इसमें बेसिकली हम ऐसे कौन कौन से मेथड यूज कर सकते हैं जिनकी हेल्प से हम करा सकते हैं लिंक। एक तो हमारे इसमें नॉर्मल जो अपनी एडवांस ग्रे हैट है उसको हम कह सकते हैं, ग्रे हैट में यहाँ लिखता हूँ सिंपल, और एक कोड ग्रे हैट है। तो यहाँ पे हम जो एडवांस वाली बात कर रहे हैं, अगर आप एडवांस भी फॉलो करते हो और रेगुलर बेसिस पे वो इम्प्लीमेंट करते हो, है ना, चाहे आप वाइट हैट एसईओ के साथ कर लीजिए या सिंगल भी अगर आप यूज करते हो तो आपकी वेबसाइट पेनलाइज ना होते हुए रैंक करेगी, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी आप खुद चेक कर सकते हैं। अब भी कौन कौन से मेथड है मैं आपको डिस्कस करता हूँ, प्लस साथ में प्रैक्टिकली भी हम लोग इसमें प्रोसेस करेंगे, प्रैक्टिकली भी लेके चलेंगे। एक एक चीज मैं आपको प्रैक्टिकल सेशन के साथ साथ भी दिखाऊंगा, थ्योरी के साथ साथ। जैसे कि अगर हम बात कर रहे हैं अभी क्लोकिंग की, तो इसमें क्लोकिंग एक मेथड है, ओल्ड डोमेन परचेज करना एक मेथड है। ये सारा हम ग्रे हैट टेक्निक बात कर रहे हैं। कुछ लोग ए के साथ ग्रे लिखते हैं, कुछ लोग ई के साथ ग्रे लिखते हैं, है ना। अब ये एसईओ चाहे ए के साथ लें चाहे ई के साथ लें, ये दोनों एक ही हम बात कर रहे हैं, उन सबके ही मेथड ही हैं। ये डिपेंड करता है ए ई का अंतर यू के और यू एस से इंग्लिश वर्जन से है, ठीक है। अगर चाहे आप यू के टारगेट कर रहे हो, यू एस से टारगेट कर रहे हो, आपको ये सारे मेथड्स आप यूज करते हो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो ज़्यादा टाइम नहीं खर्च करते हम इसमें ओल्ड डोमेन परचेज कैसे कर सकते हैं, किस तरह आइडेंटिफाई करेंगे अपने बिजनेस से रिलेटेड, वो मैं डिस्कस करके करूंगा। अभी बस मेन पॉइंट पॉइंट डिस्कस करके मैं आपको बता देता हूँ। जब हम ये प्रैक्टिकल में जाएंगे तब डिस्कस के साथ साथ प्रैक्टिकल भी दिखाएंगे, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। डुप्लीकेट कंटेंट कैसे करेंगे, बाइंग जो लिंक है अगर ज़रूरत पड़ती है या ऑटो जनरेट कर सकते हैं वो किस तरह से करेंगे। सोशल मीडिया आप देखिए, एक बात क्या है कि जब पहले फेसबुक की कोई ऐसी साइटें थी जहाँ पे आप जैसे auto liker, fake liker, M liker है ना, अभी भी है मशीन लाइकर, अगर उन पे जाओगे तो आपके सडनली फॉलोअर बढ़ा देते हैं वो, है ना, चाहे फेसबुक के हो, इंस्टाग्राम के हो, यूट्यूब के व्यू भी बढ़ा देते हैं। लेकिन यूट्यूब ने बहुत ज़्यादातर अपने आप को कंट्रोल कर लिया क्योंकि वो एक्चुअली गूगल का पार्ट है, गूगल का प्रोडक्ट अब है। गूगल ने जब टेक ओवर कर लिया, अब गूगल ने इतनी ज़्यादा अपनी एल को अपडेट किया, अब वहाँ पे आप ये व्यूअर ये ऑटो लिंकर इतने आ, आसानी से नहीं चला सकते। अगर कोशिश करते हो, पकड़े जाते हो तो चैनल सस्पेंड है, तो वहाँ पे तो यूट्यूब में आप इसको करना भी मत। पर इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया, फेसबुक, इन सब पे आप बढ़ा सकते हो। इन पर भी बढ़ा के आप अपने अगर यूट्यूब चैनल की मार्केटिंग कर रहे हो बेनिफिट ले सकते हो। कैसे? सपोज करो आपने ऑटो लाइकर के थ्रू किसी पोस्ट को या किसी अपने इंस्टाग्राम फॉलोअर अपने एक लाख या दो लाख कर लिए, अब वहाँ पे आप पोस्ट डालते हो अपनी वीडियो, जो यूट्यूब की वीडियो है, तो वो दो लाख बंदे में से कुछ तो आपके देख ही रहे हैं, तो उसका क्रेडिट भी इनडायरेक्ट वे में आपके चैनल को मिलेगा। अगर डायरेक्ट वे में आप जाते हैं, उस लेवल के एडवांस टूल यूज करते हैं कि आपको लगता है जब क्राउलर या अपडेट आपके पास आ रहा है, कुछ हिट दे रहा है या वो पकड़ रहा है, है ना, तो आप यूज करने के बाद डायरेक्ट लगा सकते हैं। पर मेरी ये सजेशन है कि अगर इतने एडवांस लेवल पे आप नहीं जाते तो आप उसको ज़्यादा छेड़छाड़ ना करें, चैनल सस्पेंड होने के चांसेस है, स्पेशली यूट्यूब के केस में, क्योंकि आजकल जैसे वीडियो का चलन ज़्यादा है, ट्राई करेंगे लोग बाग, इसलिए हम पीवीएन यूज कर सकते हैं। एडवांस जो कंटेंट की है, कीवर्ड डेंसिटी बहुत इंपॉर्टेंट होगी, कितनी रखें। नॉर्मल तो हम तीन परसेंट मैक्सिमम यूज करते हैं अपना जो प्राइम कीवर्ड है, और बाकी हम वन या टू परसेंट रख सकते हैं जो हमारे अदर्स कीवर्ड है, है ना। सपोज हमारा कोई एक या दो टारगेट मेन कीवर्ड है, उनको हम थ्री परसेंट रख सकते हैं थाउजेंड वर्ड्स के कंटेंट में, और जो अदर्स हैं उनको हम रख सकते हैं टू परसेंट थाउजेंड वर्ड के कंटेंट में। तो वो किस तरह आप ग्रे हैट के लिए किससे रखेंगे डिस्कस करेंगे। Positive review, update old content और कंटेंट राइटिंग, जो हमारा जो ऑप्शन है टेन, ये रेशियो में है भाई, ten ratio, eighty percent ratio, ten percent ratio वाला क्या मेथड है जिसकी हेल्प से हम जल्दी अपना कंटेंट कंसोल और अपना जो ब्लॉग या आर्टिकल है उसको जल्दी से रैंक बना सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे और भी जो पेंडिंग है वो भी डिस्कस करेंगे। चलिए वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग करते हैं क्लोकिंग से।
तो ठीक है, क्लोकिंग हम जब इसे स्टार्ट करते हैं, एक्चुअल में क्लोकिंग होती क्या है, जैसा आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं ये क्लोक है, जो ये क्लोकिंग ही है, बस स्टेप टॉपिक खत्म है। <laughs> अरे नहीं यार देखो, क्लोकिंग का एक्चुअली एसईओ में ये वाली क्लोकिंग नहीं, क्लोकिंग का मतलब है ऐसे दो पेज क्रिएट करना, क्योंकि अगर कोई विजिटर आपकी वेबसाइट पे आए तो उसको एक डिफरेंट पेज दिखाई दे, ह्यूमन बीइंग या विजिटर जब आए। और अगर आपकी वेबसाइट पे रोबोट आते हैं या क्राउलर आते हैं, जैसे पांडा, पैग, बिंग है ना, हमिंग बर्ड, स्पाइडर या कोई भी मतलब एल्गो आती है किसी भी सर्च इंजन की, not only Google, अगर किसी भी सर्च इंजन की एल्गो आपको आती है कंटेंट चेक करने के लिए तो उसको कुछ और दिखाई दे। इस मेथड को यूज करके आप कर सकते हैं। वैसे ये ब्लैक हैट का एक मेथड हुआ करता था क्लोकिंग, जब लोग पीपीसी कैंपेन चलाते थे मोस्टली, या अपनी जो फास्ट रैंक कराते थे किसी एक पर्टिकुलर लिंक की या लैंडिंग पेज की, तो उसमें क्या करते थे पीपीसी में, तो आप अभी भी कुछ अगर जाएं जो अडल्ट या कुछ गलत साइडें होती हैं उन पे अगर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप वैसे ही रीडायरेक्ट हो जाओगे, एक साइड में एक साइड में कई सारे लिंक खुल जाते हैं, तो वो रीडायरेक्शन पार्ट है। वो रीडायरेक्शन भी क्लोकिंग के ही एक अंडर कैटेगरी हुआ करती थी रीडायरेक्शन, ठीक। उसका भी मतलब ये था कि विजिटर किसी और पेज पे आया, उसने क्लिक किया, ले किसी और पेज पे गए, नॉर्मली उसको रीडायरेक्शन जो क्लोकिंग का ही पार्ट है, लेकिन वो उस ह्यूमन बीइंग के लिए हुआ एक, एक सिंगल की विजिट किसी और पर पेज पे की और उसको ले किसी और पे गए रीडायरेक्ट करके, तो ये वाला पार्ट इस वाली कैटेगरी का हुआ। पर इसके लिए क्या, क्योंकि अगर आपका अगर कोई ऐसा आप गलत चीज या कोई मतलब इस तरीके का कंटेंट पोस्ट कर रहे हैं जिसको या फिर आपको विजिटर नहीं मिल रहे हैं, तो अगर क्वालिटी कंटेंट आपका नहीं है, क्वालिटी लो है, है ना, लो क्वालिटी है, स्पैमिंग है, तो कभी भी गूगल आपको अप्रूव नहीं करेगा या किसी भी सर्च इंजन की एल्गो अप्रूव नहीं करेगा अगर तो आप उनकी पॉलिसी के अकॉर्डिंग नहीं चले। तो क्लोकिंग में बहुत से लोग स्मार्टली क्या करते हैं, जब रोबोट आएगा उसके लिए गुड क्वालिटी कंटेंट, ठीक है, वहां पे इमेजेस बहुत एचडी में होंगी, ठीक है, सारे रूल्स उन्होंने वहां पे फॉलो किए होंगे, पर मेथड करेंगे क्लोकिंग यूज, उसमें क्या होगा कि जैसे यहाँ से तो अप्रूवल मिल गया, अप्रूव हुआ और बस जैसे क्लिक किया ह्यूमन बीइंग गया इस विजिट उस वाले पेज पर जो उनका डिफरेंट था। ये किस किस तरीके से कर सकते हैं, देखो जब आप सिंपली दे सकते हैं कि यहाँ ह्यूमन विजिटर गया है, यहाँ जो सर्च इंजन की कोई भी बोट हो, है ना, जो मैंने आप देख सकते हैं अपडेटेड हैं जितने नाम आपको लिए यहाँ पे, या आप सिंपली देखो बोर्ड जो भी हो। अभी किस किस के थ्रू आप कर सकते हैं, देखिए आईपी के थ्रू आप कर सकते हैं, सर्वर के थ्रू आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है, और बहुत सारे इसमें ऐसे मेथड्स हैं, normal H T T P एसएसएल, एसएसएल और बिना एसएसएल के आप यूज इसको कर सकते हैं, है ना। सिंगल पेज पे आप इसको कर सकते हैं। और कि किस तरह से यूज करेंगे मैं आपको बता दूंगा, सिंपल आईपी के साथ भी या सर्वर के भी किस तरह से। तो नॉर्मली ये इसमें बताया था। अब देखो मैं दो पेज आपको दिखा रहा हूँ, है ना, क्योंकि थ्योरेटिकल में इतना ज़्यादा आपको कोई पढ़ा नहीं रहा है, मैं प्रैक्टिकल आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। ये तो बहुत फास्ट मैं आपको अपडेट कर रहा हूँ। अगर किसी को कोई चीज़ें नहीं समझ में आई होंगी बीच में तो कमेंट करना, कोशिश करूँगा फिर से बताने के लिए, क्योंकि इसी चीज़ को हम इतना पढ़ते रहेंगे तो कोई इतना कारगर नहीं है। सिर्फ आपकी वेबसाइट अगर नहीं होती तो कुछ मेथड आप यूज करके कराने के लिए है, ये कोई स्पैमिंग या गलत मेथड नहीं है बिल्कुल भी। आप देखोगे कि जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ दिखाता हूँ कि अगर हमने गूगल को सर्च किया और मोस्टली आप देखना, अगर आप दो आईपी यूज करके देखना, पहले हमने आईपी की बात की है, अब आप अगर आप यहाँ पे डेंटिस्ट इन नोएडा करते हैं, वापस डेंटिस्ट के केस पे ही आते हैं, अगर डेंटिस्ट इन नोएडा करते हैं तो आप देखना यहाँ पाँचवें छठे नंबर पे एक साइड आती है जो है नायर डेंटल क्लिनिक। अब इसमें देखिए आईपी के हिसाब से कैसे किया, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे पहली, तो फर्स्ट टाइम क्लिक करने पे हमारे पास ये वाली साइड आई। आपने देखा अभी मैंने पहली बार इसको क्लिक किया, अब मेरे पास ये साइड खुल गई जो कि डॉक्टर साहब की एक्चुअल में साइड है। अगर मैं इसको क्लोकिंग के थ्रू यूज कराता हूँ तो क्लोकिंग के थ्रू यूज करने के लिए जैसा हमने डिस्कस किया था कि हमें आईपी या कुछ ऐसे ट्रिक करने पड़ेंगे, उसको यूज करने के बाद जैसे दोबारा क्लिक करूंगा तो मेरा पेज दूसरे पे जाएगा जाएगा, लेकिन जो एक्चुअल में मेरी स्पाइडर को पेज है वो अलग है। देखो एक साइड और है, इसके थ्रू हमने यूज कर रखी है। जैसे आप सेकंड टाइम क्लिक करेंगे तो ये साइड आ गई इस वाली साइड पे, ठीक है। थर्ड टाइप करेंगे, ये रिडायरेक्शन नहीं है, आ रिडायरेक्शन तो तब होगा जब ये वाला पेज नहीं खुले, ध्यान रखना। अगर मैं पहली बार क्लिक करता, ये साइड पे रिडायरेक्ट होकर डायरेक्ट इस साइड पे जाता तो ये मेरा हो जाता रिडायरेक्ट। अब मैंने क्या एक ही ह्यूमन बीइंग के दो पेज बना दिए कि उनको अलग अलग दिख जाए, ठीक है। सिमिलरली उनके लिए कैसे करते हैं वो प्रैक्टिकल में बनाएंगे। ये ऑलरेडी ये ऑलरेडी दस मिनट की वीडियो होगी, दस मिनट से ऊपर की मैं वीडियो बिल्कुल नहीं बनाऊंगा। दस से ऊपर बनाने में एक तो बोरिंग फील होती है, फिर थोड़ा इसको रैंडम करने में भी टाइम लगता है। तो नेक्स्ट पार्ट यहीं से कंटिन्यू करते हैं। एक बार अगर आपको टाइम लगता है आईपी बदल कर सर्च मारना और इन पे क्लिक करके देखना दो तीन बार, नहीं होता तो अगर आपको वाईफाई यूज करना है फिर उसे फ़ोन की आईपी से कनेक्ट करके देखना, आपको दोनों ही अलग अलग ओपन होके दिखेंगी। आपको लग जाएगा कि ये रिडायरेक्शन नहीं है, दो अलग अलग साइडें ओपन हो रही है, एक क्लिक पे अलग, फिर तीसरी बार करोगे फिर ये ओपन होगी, फोर टाइम ओपन करोगे फिर ये ओपन होगी। इस तरह से चेक करके मुझे एक बार अपडेट करना।